Welcome बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे, मज़े में होंगे। पढ़ाई तो कर रहे हैं, ठीक है, वो पता चल रहा है आपके कमेंट बॉक्स से, ठीक है, कितने आप कमेंट्स कर रहे हैं, पूरा कमेंट बॉक्स भरा हुआ है। तो thank you आपका जो सपोर्ट दे रहे हैं। लेकिन आपको सिर्फ एग्जाम के टाइम पे नहीं पढ़ना चाहिए, बक-, बल्कि आपको, अ, बाकी टाइम पे भी आप पढ़ते रहो, तब जाके मज़ा होता है, तब जाके पढ़ाई का आपको जो है, अ, लाभ मिलता है, ठीक है। ये तो हो गया टाइम पास, आप एग्जाम पास करने के लिए कर रहे हैं ये सब कुछ। तो चलिए अब MCQ paper pattern English का, जिसकी डिमांड हद से ज़्यादा बढ़ रही थी, ठीक है, तो ये भी डिस्कस हो जाएगा। तो आज के इस अकेले वीडियो में हम सब जितना भी आपका टी टू का पूरा का पूरा, उम, सिलेबस है वो पूरा हम डिस्कस करेंगे। सब चैप्टर से हमने ऑलमोस्ट क्वेश्चन लिए हैं, चाहे आपकी पोम्स हैं, चाहे आपका प्ले है, ठीक है, जो भी है, सबके हमने यहाँ पे क्वेश्चन रखे हुए हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो हैं इसी तरीके से आपका पेपर ऑलमोस्ट बनेगा, ऑलमोस्ट पैटर्न यही रहेगा, ठीक है। अ, क्योंकि ये क्वेश्चन जो हैं ये इन्होंने ऑब्जेक्टिव टाइप, जब भी, अ, ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन ये पूछा करते थे, ठीक है, तो उस वक्त ये इसी तरीके के क्वेश्चन पूछते थे jkbose पैटर्न से। तो अब तो पूरा पेपर ही इसी बेस पे, तो ऑब्वियसली सी बात है कि ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर डिस्कस करते हैं, ठीक है। अ, डिस्कस करने से पहले एक बात बता दूं, पूरा वीडियो देखा करो यार, आप वीडियो आधा भी नहीं देखते हो। इससे देखिए मेरी कितनी मेहनत, रात के तीन बज रहे हैं, मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ आपके लिए, तो आप फिर भी अगर, अ, आधा उधर आगे पीछे करके बस टाइम पास करके चले जाएं, तो इससे जो, अ, वीडियो की रैंकिंग डाउन हो जाती है। जब वीडियो आगे दूसरों तक पहुंचता ही नहीं है तो फिर आप लोग खुद तो मज़े ले लेते हो, लेकिन आधे बेचारे ऐसे ही रह जाते हैं, ठीक है। अब मैं इससे ज़्यादा क्या कर सकता हूँ। तो चलिए, polo was widely played in India in, तो पहले चैप्टर का क्वेश्चन है जो आपके, अ, टी टू में से, पोलो जो है वो कहाँ पे इन इंडिया में कब खेला जाता था, ठीक है, ओके, मॉडर्न टाइम्स में, एंशिएंट टाइम्स या मिडिवल टाइम्स। तो इसका सही ऑप्शन है that is medieval times, ठीक है, ओके जी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, the word evidenced mean, यहाँ पे जो वर्ड एविडेंस आया हुआ उसकी मीनिंग क्या है, ठीक है, तो उसकी मीनिंग है प्रूव्ड, ठीक है, प्रूव्ड, याद रखिएगा। The next question, Gayal Khatun belong to, Gayal Khatun कहाँ से बिलोंग कर रही थी, तो she was from Balochistan. देखिए आगे बढ़ने से पहले एक बात बोल दूं, आप खुद भी पढ़िए, सिर्फ इस पे तकिया लगा के नहीं बैठना आपको, आपको कुछ क्वेश्चंस हमने दे दिए, ठीक है, इससे क्या होगा, लेकिन ये एक पैटर्न है, इसको आप फॉलो कर सकते हो, इस तरीके से आप पढ़ सकते हो अपना, क्योंकि हमने पूरी इंग्लिश के चैप्टर्स अपलोड करें, किस लिए करें, इसीलिए करें ताकि आप पढ़ें, ठीक है। आप फिर सिर्फ बोलोगे सर MCQs MCQs, उससे क्या होगा, ठीक है, आपको अच्छे से पढ़ना है, आपको पूरे चैप्टर अपलोड हैं, उनको देखिए, अच्छे से समझिए, ठीक है, आप सपोर्ट करिए, हम बहुत बड़ी फैमिली बनाएंगे, उसमें टीचर आएंगे, आपको पढ़ाएंगे फिर मेरे साथ मिलकर। To celebrate Nowruz polo is played every year in Chushul, ठीक है, चूशूट के अंदर पे, प्ले किया जाता है हर साल, ठीक है, नवरोज़ के दिन, ओके। तो next question, who according to historian introduced polo in Ladakh, तो लद्दाख को, लद्दाख में पोलो को किसने इंट्रोड्यूस करा, ठीक है, तो इसका सही आंसर है गयाल खातून, ठीक है, she was गयाल खातून जिसने पोलो को लद्दाख के अंदर इंट्रोड्यूस करा।
In Ladakh polo each team consist of, Ladakh के पोलो के अंदर हर एक टीम के कितने मेंबर होते हैं? सिक्स मेंबर होते हैं, ठीक है, वेरी गुड। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। Which word in the passage means a rule that limits or controls what people can do? देखिए पैसेज आपका कहाँ से होगा? आपकी बुक से होगा, इसीलिए आपको बोल रहा हूँ कि आपको समझना है ये यहाँ पे, इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन रखा हुआ है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे पैसेज बिल्कुल भी नहीं लाई है क्योंकि वो बहुत लेंथी हो जाता है, मुझे लिखना पड़ता है हाथ से, ठीक है। तो मैंने जस्ट यहाँ पे आपको समझाने के लिए एक क्वेश्चन, क्वेश्चन उसकी पैसेज नहीं रखी है, डायरेक्ट मैंने यहाँ पे एक, आ, पूरा एक सेंटेंस रखा और उसको यहाँ पे मैंने उसका आंसर जो होगा वो भी रखा हुआ है। लेकिन ऊपर से क्वेश्चन क्या पूछा है, which word in the passage, यानी कि आपको ऊपर पैसेज दी हुई होगी, ठीक है, उस पैसेज में से, तो इसीलिए आपको बोल रहा हूँ मैं, आप पढ़िएगा अच्छे से, ठीक है। तो in the which word in passage means a rule that limits or controls what people do, तो वो वर्ड कौन सा है? तो इसकी मीनिंग है रेस्ट्रेन, ठीक है। रेस्ट्रेन की मीनिंग होती है a rule that limits or controls the people can do, ठीक है। तो ये वर्ड तो आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा। चलिए next question, the musical instrument played during the polo match in Ladakh are, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स प्ले किए जाते हैं लद्दाख में जब मैच होता है तो वो कौन कौन सा होता है? दमन एंड सुरना, ठीक है, याद रखिए। Okay, next question, the word integral means, integral की क्या मीनिंग होती है? एन एसेंशियल पार्ट, एक हिस्सा, ठीक है, very good. According to Brutus Caesar was very, Brutus क्या कहता है, सीजर क्या था? वेरी एम्बिशियस, यानी कि वो बहुत लालची था, ठीक है, very good. Next question, who did Caesar see stab him, तो कौन था वो? ब्रूटस, ठीक है, okay. Next question, the word envious means, envious की मीनिंग क्या है? जीलियस, ठीक है, जो किसी पे यानी कि जो जिसको किसी का बर्दाश्त ना हो रहा हो, ठीक है, okay. Octavius was friend of, Octavius किसका दोस्त था? केसियस का, ठीक है, वेरी गुड। प्रोनाउंस आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, सेसियस का हो, केसियस का हो, ठीक है। Octavius and Antony camp with their army at, उन्होंने कैंप लगाया और रुक के बैठ गए कहाँ पे? एट फिलिपी, ठीक है, इसको फिलिपाई भी पढ़ते हैं आप, जैसा आप पढ़ें तो मर्जी आपकी अपनी। Next question, the antonym of the word brave is, brave का उल्टा क्या होगा, बहादुर का उल्टा क्या होगा? कवर्ड, ठीक है, बुजदिल।
Next question, the word uprooted has been used as, जो वर्ड अपरूट है, ठीक है, पोएम के अंदर वो कैसे इस्तेमाल हुआ है, ठीक है, ये दो बार यहाँ पे लिखा गया है, क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, ठीक है। वर्ड अपरूट, अपरूट वर्ब के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। वर्ब, ये सब चीज़ें जो है ये ग्रामर के अंदर है, ग्रामर आपको अलग से पढ़ाई जाएगी, लेकिन अब उसका वक्त नहीं है, ठीक है, इस वक्त। द वर्ड कॉमलीनेस मीन्स, ठीक है, कॉमलीनेस की मीन्स क्या होती है, अट्रैक्टिवनेस, ठीक है, वेरी गुड। तो ये आपकी पोएम के अंदर ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे, याद रखिएगा। Who took poet away from his brother, तो जो पोएट था उसको दूर किसने लिया अपने भाई से, हिज वाइफ, उसकी बीवी ने, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैंने एक यहाँ पे आपके लिए एक स्टेंजा लिखा हुआ है कुछ, ठीक है, स्टेंजा का कुछ पार्ट है, तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो colourful pebbles from across Tawi became the girl mother just for a day, तो ये किस पोम से है, वो पोम आपको पढ़नी है, ठीक है, मैं यहाँ पे नहीं बताने वाला हूँ, तो आप पोम पढ़ेंगे आपको पता चल जाएगा। The above lines has been composed by, देखिए ऐसा क्वेश्चन फिर आपको बनेगा, इस तरीके से आपको एक पूरा स्टेंजा दिया होगा, फिर उसके नीचे दो तीन क्वेश्चन पूछे होंगे इसी तरह ऑब्जेक्टिव टाइप कि यहाँ पे इसकी मीनिंग क्या है, यहाँ पे ये क्या है, ये किस पोएट ने लिखी है, ठीक है, ये पोम किसने लिखी हुई है, ये लाइन्स किस पोम से ली गई हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। ओके, कंपोज्ड बाय अरविंद, ठीक है जी, इनका क्या नाम है, अरविंद नाम है, याद रखिए। Okay, what does poet wish from his mother, poet क्या चाहता है अपनी माँ से, ठीक है, to become a young girl again, ठीक है, ये पोम किस पोम से है, पोम रिंकल्स, ठीक है। ओके, तो the poet who wrote these lines, देखिए इस तरह फिर से मैंने आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन रखा है, who wrote these, learn all the poems, आपको सब पोएम्स लर्न करनी पड़ेंगी। इसी तरीके से यहाँ पे लिखा होगा क्वेश्चन, ऊपर आपकी पोम का कोई स्टेंजा लिखा होगा, फिर लिखा होगा the poet who wrote these lines, किसने लाइन्स लिखी हैं, ठीक है। जब आपको पता होगा ये पोम कौन सी है तो तब जाके आप उसका आंसर इजीली कर पाओगे, वहाँ पे नीचे नाम लिखा हुआ होगा, ठीक है, very good. The poet disconcerted means, disconcerted means क्या होता है, कंफ्यूज्ड, ठीक है जी, very good. Next, word fashioned has been used as, तो फैशनेट जो वर्ड है वो किस तौर पे इस्तेमाल हुआ है, एज ए वर्ब इस्तेमाल हुआ है, ठीक है, very good. The word, the word यहाँ पे कैलिस है, ठीक है, callous, C A L L O U S, callous has been used as an adjective, ठीक है जी, वेरी गुड। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, word congregate means gather, ठीक है, एक जगह जमा होना। तो next question, phrase firm foliage means, firm foliage means क्या होता है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग लीव्स, ठीक है, strong leaves. Okay, Next question, the word translucent has been used used as, तो यहाँ पे एज एन एडजेक्टिव यूज किया गया है, ठीक है, वेरी गुड। तो polythene dash dash the fertility of the soil, polythene क्या करता है, डिक्रीज करता है फर्टिलिटी, है ना, कम करता है जरखेजी को, very good. The opposite of the word moderate is, moderate का अपोजिट क्या होगा, उल्टा क्या होगा, इमॉडरेट, ठीक है, वेरी गुड। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। द वेटरनेरियन क्वेश्चन है, the veterinary surgeon found 40 KG of polythene, 40 KG of polythene bag from, तो ये राजस्थान के अंदर हुआ है। देखिए क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ये कहाँ पे हुआ, तो ये राजस्थान के अंदर हुआ, पॉलीथीन के अंदर हमने पढ़ा था, ठीक है। अ फोर ए काउज स्टोमक, उसके स्टोमक से 40 केजी का पॉलीथीन निकला था जिसमें वो मर चुकी थी वो गाय, ठीक है, फिर उसने देखा था। तो इस तरह से ए, हमने कुछ इंपॉर्टेंट mcqs डिस्कस करे हैं, जितना भी आपका सिलेबस था हमने पूरा यहाँ पे कवर करा। तो आई होप आपको अच्छे से ये समझ आए हुए होंगे। तो बने रहें हमारे साथ, तो मिलते हैं अब एक नए वीडियो में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखें, स्टे ट्यून्ड, बाय बाय।